हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं moong dal masala khichdi की रेसिपी। ये न्यूट्रिशियस तो होती ही है, हेल्दी भी होती है और डाइजेस्टिव भी होती है। आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं masala khichdi बनाना, जिसमें कि हम काफ़ी सारी वेजिटेबल्स भी इस्तेमाल करेंगे। तो मूंग दाल खिचड़ी बनाने के लिए हमने चावल लिया है, आधा कटोरी हमने चावल लिया है और क्वार्टर कप हमने मूंग की दाल ली है। आधा कटोरी चावल को हमने पानी में भिगो लिया था एक घंटे के लिए और ये हमने क्वार्टर कप मूंग की दाल ली है, साबुत छिलके वाली मूंग की दाल है, जिसे हमने 50% पका लिया है, बॉईल कर लिया है। अच्छी तरह से नहीं गलाना है, 50% ओनली बॉईल करना है। यदि आप बिना छिलके वाली दाल लेते हैं तो आपको बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, आप चावल के साथ डायरेक्ट पका सकते हैं उसे। तो एक चम्मच हमने घी ले लेना है, घी को गर्म होने देंगे, इसमें दाल और चावल को डाल देंगे। हमने साबुत मूंग की दाल ली है, इसलिए हमें इसे पहले बॉईल करना पड़ा है 50%। तो दाल चावल को अच्छा मिक्स कर देंगे इस तरह से। जैसा कि हमने आपको बताया कि यदि आप जो है बिना छिलके वाली दाल ले रहे हैं तो उसे आपको बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस वक्त पे कच्ची ही इस तरह से डाल सकते हैं। तो दो मिनट तक हमने दाल चावल को घी के साथ भून लेना है। इसके साथ जो है दाल चावल का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो दो मिनट तक हमने भूनने के बाद इसमें गाजर ऐड कर दी है, मिक्स कर लेंगे। गाजर के साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे नमक और हल्दी। अभी हम इसमें बाकी और कुछ ऐड नहीं करेंगे, नमक हल्दी ही ऐड करेंगे क्योंकि हमने एक बार इसे और तड़का लगाना है लास्ट में। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें पानी डाल देंगे। वैसे तो चावल के लिए जैसे चावल होता है एक कटोरी तो दो कटोरी पानी डाला जाता है, लेकिन इसमें हम दाल को भी हमने पचास परसेंट अभी और पकाना है। जिस कटोरी से हमने चावल की मेजरमेंट की थी उसी कटोरी से हम पानी की करेंगे। यदि हम चावल जो है आधा कटोरी लेते हैं, जैसे कि हमने लिए आधा कटोरी चावल में हम जो है दो कटोरी पानी ऐड करेंगे, क्योंकि दाल को भी गलाना है, इसलिए आधा कटोरी चावल में हमने दो कटोरी पानी ऐड की है। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगाकर इसे तब तक पकने देंगे जब तक इसका सारा मॉइस्चर सूख नहीं जाता है। इसका हमें सारा मॉइस्चर भी सुखाना है और चावल को अच्छी तरह से गलने भी देना है। जो खिचड़ी होती है, खिचड़ी में चावल जो है खड़ा नहीं रहना चाहिए, चावल खिचड़ी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाना चाहिए। हम ये जो खिचड़ी है थोड़ी सी ड्राई बना रहे हैं, सूखी सूखी सी बनाएंगे। आप यदि पानी वाला ही बनाना चाहते हैं तो आप जो है चावल में इस वक्त पे थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाल सकते हैं। ये देखिए हमारी जो खिचड़ी है वो बनकर रेडी है। एक बार चावल को हम चेक कर लेंगे, सारा मॉइस्चर इसका सूख चुका है। चावल को एक बार देख लेते हैं कि गला है या नहीं। तो देखिए चावल हमारा अच्छे से गल चुका है। तो आप चाहें तो इसे इसी तरह से भी खा सकते हैं, बहुत ही हेल्दी है ये इस तरह से भी। लेकिन हम इसे थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे। तो चटपटा बनाने के लिए एक चम्मच घी डाल दिया है हमने पैन में, आधा छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे साबुत ज़ीरा।
साबुत ज़ीरे के साथ ही हम इसमें डाल देंगे प्याज और हरी मिर्ची। दो हमने हरी मिर्ची डाली है, एक छोटा प्याज डाला है। थोड़ा सा हम इसे चटपटा बनाने जा रहे हैं, इसलिए हम इसमें इस तरह का तड़का लगा रहे हैं। तो प्याज के साथ ही हमने डाल देना है इसमें लहसुन। हमने छः से सात कलियाँ लहसुन की फाइन चॉप कर ली है, वो इसमें डाल दिया है। यदि आप लहसुन नहीं खाते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें ओनली अदरक डाल सकते हैं। तो ये देखिए प्याज को हमें हल्का सा भूनना है। इसमें डाल देंगे हम धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर। और धनिया पाउडर के साथ हम इसे दो मिनट तक और भून लेंगे प्याज को, ताकि धनिया की भी अच्छी सी खुशबू आ जाए इसमें मसाले में। तो दो मिनट तक भून लिया है, तो अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। तो हमने दो टमाटर ऐड किए हैं medium size के, इसमें बिल्कुल फाइन चॉप किए हैं टमाटर। नमक डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हम इसमें हल्दी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हल्दी हम ऑलरेडी पहले ही ऐड कर चुके हैं चावल में। तो इसमें अदरक भी डाल दिया हमने, एक छोटा टुकड़ा अदरक का बारीक काट कर डाल दिया है। अदरक का भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हरा धनिया डाल दिया है थोड़ा सा, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को हमने थोड़ा सा सॉफ्ट कर लिया है। इसमें डाल देंगे मटर। हम फ्रोज़न मटर इस्तेमाल कर रहे हैं, आप यदि फ्रेश मटर लेते हैं तो उसे पहले बॉईल कर लीजिए थोड़ा सा, फिर डालिए। तो मटर को इसमें दो मिनट तक हम पका लेंगे टमाटर के साथ ही। दो मिनट तक हमने पका लिया है, तो मटर भी हमारे पक चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने खिचड़ी बॉईल करके रखी हुई है। थोड़ी थोड़ी करके ऐड करेंगे, एक साथ सारी ऐड नहीं करेंगे। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यदि आपको गीली खिचड़ी खानी है तो आप चावल के साथ स्टार्टिंग में पानी डाल सकते हैं, या फिर यदि उस वक्त नहीं डालना चाहते तो इस वक्त पे आप पानी को गर्म करके इसमें डाल सकते हैं। लेकिन हम थोड़ी सी ड्राई वाली खिचड़ी बना रहे हैं, सूखी खिचड़ी बना रहे हैं। आप इस तरह से सूखी खिचड़ी बनाकर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये। इसमें सारे चावल धीरे धीरे करके मैंने डाल दिए हैं और अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसे ढक्कन लगाकर पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर छोड़ देना है पकने के लिए। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो पर कर लीजिएगा, नहीं तो आपकी खिचड़ी नीचे लग जाएगी। और ढक्कन लगाकर इसे छोड़ देंगे इसी तरह से पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट के बाद हमारी खिचड़ी बनकर रेडी है। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें घी डालकर जो है इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हम इसे घी के साथ ही सर्व करेंगे। तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो ये देखिए हमारी मूंग दाल खिचड़ी बनकर रेडी है। हम इस पर थोड़ा सा घी डालेंगे और आप इस पर घी डाल सकते हैं, आप चाहे तो इसे कट के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस खिचड़ी को। और आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। बेल बटन को प्रेस करने से ही आप तक हमारी सारी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले पहुंच पाएगी। बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.